तो मैं मालम होगा जब भी कोशन हमें कुछ रड़ ट्वाइस की बाद करता है जब भी कोशन हमें बोलेगा ट्वाइस तो ट्वाइस की केस में हम कितने से मर्टिक्लाय देते हैं? दो से ट्वाइस की केस में कितने से मर्टिक्लाय देते हैं? दो से ठीक है तो उसे multiply दे देंगे जब भी कोश़्न हमें बोलेगा जब यह पूशन हमें बूलेगा थ्राइस तो हम कितने से multiply दे तेन से हरवार हम कितने से multiply देढ़ेंगे तेन से त्राइस के किसमें है तषीक है अब देखो जब भी वह बूलेगा लेस 5 लेस 6 तो हमें कितने माइनस करने पड़ेगे देखो अगर वो less 5 कहा रहा है तो मुझे minus करने पड़ेगे minus 5 जब भी वो कहा है less 6 तो मुझे minus करने पड़ेगे minus 6 ठीके अगर वो less के जएक एक वर्ड लिख देता है more तो more का मतलब है अब मुझे minus नहीं करने पड़ेगे more के case में क्या करना पड़ेगा plus करना पड़ेगा तो more की case में मुझे करना पड़ेगा plus 5 तो ये कुछ logic है जो इस तरह की questions को काफी easy बना देते हैं जो भी मैं करवाने बालूं तो शूर्ट करते हैं काफी सारी बाते में पदल चुद ही तो question number 6 मैं बढ़ रहा हूं यांसे सुनना a cottage industry produces a certain number of pottery articles in a day cottage industry में मालम होगी तुम्हें cottage industry होने कहते हैं जो घरों में काम करते हैं घरों में अपना छोटा मोटा काम कर लेते हैं जैसे गोडिया बनाना, कपड़ों पर कड़ाई करना, मिट्टी के बड़तन बनाना इन्हें बोलते हैं cottage industry तो खेर यह मतल यह कि cottage industry क्या होता है वैसे मैंने अपनी थोड़ा सा बता लिया कि cottage industry होता क्या है तो इस question में बताया गया है कि एक cottage industry है वो कुछ pottery articles बनाती है pottery का मतलब होता है मिट्टी मिट्टी ठीक है और articles का मतलब होता है बड़तन तो खुल बिलाकर है pottery articles का मतलब मिट्टी के बड़तन तो कि कोई cottage industry है और हो क्या बनाती है मिट्टी के बड़तन बनाती है एक दिन में और यह नहीं बताया कितने बनाती है देखो लिखावा है Portage industry produces a certain number of pottery articles in a day कुछ मनाती है का मतलब कुछ बनाती है एक दिन में 10 मना लेती है 15 मना लेती है 20 मना लेती 100 मना लेती है कुछ भी मना सकती है वो तो depend करता है उन पर कि उनकी बनाने की spirit कितनी है तो एक दिन में कुछ pottery articles वो बनाती है Portage industry अब आगे देखते है It was observed that on a particular day ऐसा पाया रहे है That the cost of production of each article देखो Cost of each article कौशन ने बताया है कि जब हमने उनको observe करा मतलब उनकी चांस परताल करी तो हमने देखा कि जो हर एक article को बनाने की cost है एक परतल को बनाने की cost है वो अब मैं आगे पढ़ूँगा कौशन में मैं बताया है जो एक परतल को बनाने की cost है Cost of each article अब आगे लिखते हैं Cost of each article was three more than twice कौशन में लिखा है was three more than twice twice the number of articles twice the number of articles अब देखो मैंने आगे जो starting languages पताया थी question में आगे लिखते है वो क्या रहा है एक article को बनाने की cost एक article को बनाने की cost three more है twice से देखो three more करना है और twice करना है twice का मतलब तो तुम समझ गए कितने से बर्टिक्लाइद देनी होगी मुझे दो से three more का मतलब की समझ गए मुझे कितने plus करने पड़ेगे three plus लेकिन मुद्द आई है यह दोनों का मैं किसमे करो यहां से देखो जो आगे लिखावा होता ना उससे कर देखे बहुत असान का मैं three more than twice और इस सब के आगे क्या लिखाव है number of articles कुछ भी मैं सोचे करो twice के आगे यह more के आगे जो में लिखावा होता है ना उसी से multiply देने करो तो question ने काता कि article को बनारी की course number of articles का twice है और number of articles से जादा है three तीन जादा है तो मुझे बताओ अगर मैं number of particles को थोड़ी दिल की लिए x माल लूँ अगर मैं number of particles को let कर लूँ कि एक दिन में इतने articles बनाय जाते हैं अगर मैं number of particles को x माल लूँ तो बताओ x में जब two से twice करेंगे तो twice का मत्रब यह है ना two x और कितने more करेंटे three more plus three मैं तो इसे repeat कर लेका हूँ question ने काता एक article को बनाने की cost है वो three तो more है और twice है लेकिं किस से number of particles से और number of particles मैंने क्या माल ली है x तो इसे वो twice कर दिया two x three more कर दिया plus three आप हमें करना क्या है number of particles माल नहीं तो portion श्रू कर देए यह तो बस समझाने के लिए ता साल portion number तुमार है six तो ध्यान से लिखना let the number of articles bx मैंने क्या माल लिया x तो देखो cost क्या बनी cost of each article cost of each article यह बनी थी ना cost of each article देखो में सीधा cost of each article यह बनी 2x plus 3 इसमें तो कोई doubt नहीं है अचा cost का बत्रब कर समझते हो Each article की cost एक बर्तल को बनाने की कोस्ट इतनी मैं तुमसे कहा रहा हूँ कि एक दिन में दस बर्तल बनाए जाते हैं एक दिन में कितने बर्तल बनाए जाते हैं दस और एक बर्तल को बनाने की कोस्ट दोर पे आती है एक बर्तल को बनाने की कोस्ट दोर पे आती है तूम एक दिन में स्पंटन बर्तन बनाते हो एक दिन में कितने बर्तन बनाते हो 15 एक बर्तन को बनाने की p людей एक बर्तन बनाने की पोस्त चार रुप है तो टोटल को近 नहीं आ लेगि एक तुम परढ़ लखें हो जितने के बर्तन होते है究 tehd अब मुझे बताओ कितने number of बटन कितने number of articles बान रखे हैं number of articles x है और post कितनी है एक बटन की 2x plus 3 तो बताओ को टोटल पोस्ट निकाल रही है तो मुझे इन दोनों का क्या करना पड़ेगा अब कोशन को आगे करते हैं कोशन अभी बाकी था देखो एक तर टोटल पोस्ट निकाल रही है तो टोटल कोशन को आगे करते हैं कोशन अभी बाकी था देखो एक तर टोटल कोस्ट पोशन में दे रखी है देखो अगोडिंग कोशन करते हैं तो टोटल कोस्ट कोशन में कितनी दी है 90 देखो यह तो अनोंने दी है 90 अब हो अपनी निकाल लेते हैं अभी मैंने बताया था टोटल कोस्ट निकालेगे तो क्या करेंगे नम्मर ओफ आटिकल की मॉल्टिक्लायर किससे देरेंगे कोश्ट ओफ आटिकल से तो एक्स की मॉल्टिक्लायर के देखो तो एक्स प्लस 3 से इक्वल टो 90 अब यह एक्वेशन बिल्कुल सिंपल फॉम में बन गई है और तो इसे सॉल कर सकते हो तो देखो कितनी सिंपल एक्वेशन बन गई है टोटल कोस्ट का बता मैं एक वार फिर से बता देखो यह टोटल कोस्ट तो 90 कोश्ट ने दिखी और हम हमारी जो टोटल कोस्ट निकलेगी अभी मैंने बताया है नम्ड खाटिकल को कि हम कितरे से मॉल्टिप्लाय देख एक्वेशन गई का मुल्टिपाय दे दें एक्स की 2x से कर भी 2x स्कायर और x की 3 से करेंके 3x इक्वल तो 19 ठीक है तो 3x इक्वल तो 19 तो देखो अब वह जो 90 प्लस काया हुदा उसी इंहें लिया हूँ 2x स्कायर प्लस 3x इंहरा की वह हो जाएगा माइस का अब ये गौल्ड इंतिंग्म बहिए और इसको तो अन्हों फैक्टराइज़ेशन से किसी और मेते इसे कर ज़र्पे हो ऐसे को अब हुआने इसको इसको सॉल कर ले न फैक्टर बन जाएंगे मैं थोड़ा फैक्टर बना की दिखा दें नो ठीक है सब्सक्राइब फैक चलो बना है लेतें बटोर से तो नाइन जा है एक्टी त्री थ्री जा नाइन तो व्ल्स आ तो फाइफ त्री फाइच आ फिफ्टे वर फाइब बन्दरा पिद दूर्शे वाहर है ये बन लिया ब्लस के फिफ्टी एक्स मिनस के 12x multiply करने पर minus का 1 equity भी आ जाएगा और plus minus करने पर plus का 3x भी आ जाएगा एसी के अरावा में तुम्हें एक question बोर देता हूँ बिल्कुल इसी के base पर ये question बेरी तरब से लेने question star बना के लिखना एक extra question है वीडियो को post करके इस से पहले ही नॉट कर लेना ठीक है तो देखो next question में भी फूर इसी के base पर ये हम नॉट करना लिखो if if cost of producing if cost of producing one dollar cost of producing one dollar मतलब को industry है जो क्या काम करती है dollar बनाने का ठीक है if cost of producing one dollar एक dollar को बनाने की cost if cost of producing one dollar is five more than is five more than twice the number of dolls five more than twice the number of dolls and the total cost of the dolls total cost of the dolls are 50 total cost of the dolls are 50 ठीक है write down the equation write down the equation तुमें सिर्फ equation निकार लिए solve निकार ना equation बना के दिखा दो मुझे सिर्फ equation बना के दिखा दो मलब बना के दिख लेना मैं class में check कर दूँगा तो देखो बिल्कुल सिंपल सा question है five more करवाया है ठीक है और twice करवाया ना इसमें भी twice करवाया था number of dolls का तो देखो फिर से आगे क्या रिखावा है number of dolls और मैंने बता है था जो भी number of dolls होगा है जो भी उसके आगे रिखावा क्या उसी से multiply देदेते हैं twice भी हम उसी के ही करते हैं तो देखो अगर मैं number of dolls को क्या माल लूँ X तो बताओ जो post होगी वो यह हो जाएगी ना देखो number of dolls को x माना है तो 2x क्योंगी twice करना तो कितने more करने 5 और total post portion में कितनी बता है 50 total post portion में बता रहा है 50 ये total post तो उन्होंने बता है 50 और total cost हमारी बनती है number of dolls in the cost तो इन दोरों के बडिक मैं देदी अपर ये solve करके standard form में आ ज़ेगी अब एक और लिखो में इस रफ से question पहरे इस को not कर लो और फिर एक question और लिखना चीक है लिखो if if cost of producing if cost of producing artificial objects if cost of producing artificial artificial objects is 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 more than 10 rupees is more than 10 rupees and twice the number of objects more than 10 rupees and twice the number of objects and twice the number of objects total cost is 7 total cost is 7 तो quadratic equation बना देना इसमें भी ठीक है quadratic equation बनाने के वाद solve मत करना ये तो बस प्रैक्टिस की नहीं देती मैंने ये प्रैक्त मैंने कर नहीं देती है प्री समेर ट早 पहुद कि आल पहीं करonna